नमस्कार, मेरा नाम है रवि, आपका स्वागत करता हूं arthvardhan चैनल में। बहुत ही लंबे समय के बाद एसबीआई अपना एक नया फंड लॉन्च करने जा रहा है, जो कि है SBI Nifty Midcap 150 Index Fund. ये एक इंडेक्स कैटेगरी का फंड है। ये NFO 21 सितंबर को ओपन हो जाएगा और 26 सितंबर को क्लोज हो जाएगा। Index fund में इन्वेस्टमेंट करने से हमें बहुत सारे एडवांटेजेस रहते हैं, जैसे कि ये मेनली अपने रिस्पेक्टिव इंडेक्स को ट्रैक करते रहता है। Index fund mainly open ended category के फंड होते हैं, मतलब हम Index fund में कभी भी अपने पैसों को इन्वेस्ट कर सकते हैं और कभी भी अपने पैसों को रिडीम कर सकते हैं। Index fund mainly diversified रहते हैं। Index fund में जनरली एक्सपेंस रेशियो बहुत ही कम रहता है कंपेरेटिवली एक्टिव इक्विटी फंड के। और Index fund मेनली अपने बेंचमार्क को रेप्लिकेट करता है, मतलब अपने बेंचमार्क का जो भी रिटर्न रहता है उसको वो फॉलो करता है। SBI Nifty Midcap 150 Index Fund mainly Nifty Midcap 150 Index को फॉलो करने वाला है। अगर हम इसके पास्ट परफॉर्मेंस को देखें तो इस इंडेक्स ने एक साल में 10.84% का रिटर्न दिया है, लास्ट दो साल में 35.03% का रिटर्न दिया है और लास्ट तीन साल में 27.55% का रिटर्न दिया है। ये सारे फिगर्स CAGR में कैलकुलेटेड है। इस फंड में टॉप 10 स्टॉक्स कौन से कौन से रहने वाले हैं वो आप अपने स्क्रीन में यहाँ पर देख सकते हैं और इनका एलोकेशन कितना रहने वाला है वो भी आप यहाँ पर अपने स्क्रीन में देख सकते हैं। इसमें पहला स्टॉक है अदानी टोटल गैस लिमिटेड, जिसका asset allocaion रहेगा 5.49%, Bharat electronics 1.95%, Trent limited 1.68%, Tata Elxsi 1.68%, Page Industries 1.61%, AU small finance bank 1.60%, Shriram transport finance company 1.45%, Indian hotel company limited 1.34%, Crompton Greaves consumer electricals limited 1.29% और वरुण बेवरेजेस लिमिटेड 1.29%। आप इन सारे स्टॉक्स को यहाँ पर नोट भी कर सकते हैं। ये NFO 21 सितंबर को ओपन हो जाएगा और 26 सितंबर को क्लोज हो जाएगा। इस फंड का बेंचमार्क रहेगा निफ्टी मिड कैप 150 TRI और इस फंड का एग्जिट लोड रहेगा 0.25% फॉर 30 डेज। मतलब आप अपने फंड को विद इन 30 डेज के अंदर रिडीम करते हो तो आपको 0.25% जितना एग्जिट लोड पे करना पड़ेगा। लेकिन अगर आप 30 डेज के बाद अपने फंड को रिडीम करते हो तो आपको किसी भी तरीके का एग्जिट लोड पे करने की ज़रूरत नहीं रहेगी। ये एक ओपन एंडेड कैटेगरी का फंड रहेगा, मतलब आप इस फंड में कभी भी अपने पैसों को इन्वेस्ट कर सकते हो और कभी भी अपने पैसों को रिडीम कर सकते हो। ये रेगुलर और डायरेक्ट दोनों ही मोड में अवेलेबल रहेगा। इसमें ग्रोथ और डिविडेंड दोनों ही ऑप्शंस अवेलेबल रहेंगे। अगर आपको अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करना है तो आप SIP, lump sum, SWP या स्ट्रिप चारों में से किसी भी मोड में अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं।
मिनिमम इन्वेस्टमेंट की बात करें तो लमसम मोड में फाइव थाउजेंड रुपीज़ से आप अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं, या फिर अगर आपको अपनी एसआईपी स्टार्ट करनी है तो minimum five hundred rupees per month से आप अपनी एसआईपी स्टार्ट कर सकते हैं। इस फंड के मैनेजर रहेंगे हर्ष सेठी, जिनको 17 साल से भी ज़्यादा का एक्सपीरियंस है। SBI mutual fund को ज्वाइन करने से पहले वे जेपी मॉर्गन के साथ में काम कर चुके हैं। अगर इनका एजुकेशन क्वालिफिकेशन चेक करें तो इन्होंने अपना बीकॉम कंप्लीट किया हुआ है, सीए कंप्लीट किया हुआ है और साथ में सीएस भी कंप्लीट किया हुआ है। अब मेरा क्या मानना है इस फंड के बारे में वो मैं आपको बताता हूँ। अगर आपको लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करना है तो बेशक आप इस फंड में अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं, क्योंकि ये इंडेक्स कैटेगरी का फंड होने के कारण कोई भी इन्वेस्टर इस फंड में इन्वेस्टमेंट कर सकता है। अगर आपने ऑलरेडी mutual fund में इन्वेस्टमेंट किया हुआ है तो इस फंड में इन्वेस्टमेंट करके आप अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई कर पाओगे। एग्रेसिव इन्वेस्टर्स भी इस फंड में अपनी पोजीशन बना सकते हैं। होप ये video आपको पसंद आया होगा। अगर ये video आपको अच्छा लगा तो लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करो। Thank you.